नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे हिंदी प्रैक्टिस सेट आठ। इसके अग, रिमेनिंग अगर प्रैक्टिस सेट देखना चाहते हैं, यानी कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, सात प्रैक्टिस सेट मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं, या मैं कोशिश करूँगा कि मैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ ताकि आप उन प्रैक्टिस सेट को देख सकें। तो दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए चलिए आज शुरू करते हैं आज का हमारा हिंदी सामान्य हिंदी प्रैक्टिस सेट आठ। तो दोस्तों, आज का यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है वह है वलय शब्द का अर्थ चिन्हित कीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको बताना है कि वलय शब्द का अर्थ क्या होता है। यहाँ पर आपको वलय शब्द का अर्थ बताना है। ठीक है दोस्तों, तो जो वलय शब्द का अर्थ होता है वो होता है गोलाकार घेरा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। वलय शब्द का अर्थ होता है गोलाकार घेरा। जैसे आपने देखा होगा दोस्तों, जो शनि ग्रह होता है उसके चारों ओर एक घेरा होता है जिसे हम वलय बोलते हैं। तो इसी तरह से आप अर्थ इसका निकाल सकते हैं कि वलय का जो मतलब होता है होता है गोलाकार घेरा। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है नीचे दिए गए शब्दों में से अव्ययीभाव समास का चयन कीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें से आपको अव्ययीभाव समास का चयन करना है कि कौन सा शब्द जो है अव्ययीभाव समास का एग्जाम्पल है। तो दोस्तों, यहाँ पर आपका आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा <clears throat> आजीवन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो जिस समास का पहला पद अव्यय तथा प्रधान हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं, जैसे कि प्रतिदिन, अनुकूल, आजन्म, आजीवन इत्यादि। तो इस तरह के जो शब्द होते हैं ये क्या कहलाते हैं, अव्ययीभाव समास कहलाते हैं। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। तो नेक्स्ट दोस्तों हमारा जो क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आ रहा है तो वह है ठीक समय पर आन, ठीक समय पर आ जाना में कौन सा कारक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि ठीक समय पर आ जाना इसमें कौन सा कारक है। तो आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा अधिकरण कारक, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो वह कारक जो क्रिया के समय, स्थान, अवसर आदि का बोध कराए तो वहाँ अधिकरण कारक होता है। जैसे चिड़िया पेड़ पर बैठी है, ठीक है, ठीक समय पर आ जाना, घड़े में पानी है। तो इस तरह से क्या है, वह कारक जो समय, स्थान, अवसर आदि का बोध कराता है वहाँ अधिकरण कारक होता है। ठीक है, या मे पर भी इसका एक सिंबल होता है, जहाँ पर मे पर होता है वहाँ पर अधिकरण कारक होता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है मंदिर मदिरा मंदिरा युग का उपयुक्त अर्थ वाला युग्म कौन सा होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि मंदिर और मंदिरा युग्म का जो उपयुक्त अर्थ वाला युग्म है तो वो आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका आंसर नंबर डी सही हो जाएगा, देवालय और अश्वशाला, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर क्या हो जाता है, सही आंसर हो जाता है, देवालय और अश्वशाला। ठीक है, तो यहाँ पर बता दूं कि जो मंदिर है इसका तो अर्थ आपका होता है देवालय या पूजा घर, और जो मंदिरा का अर्थ होता है उसका होता है अश्वशाला। ठीक है, तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है निम्नलिखित में मिश्र वाक्य क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, जो चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं इसमें आपको मिश्र वाक्य बताना है कि इनमें से मिश्र वाक्य कौन सा होगा। तो दोस्तों आपका जो आंसर यहाँ पर हो जाएगा वो हो जाएगा जो ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो थोड़ा सा मैं जानकारी दे दूँ कि मिश्र वाक्य होते क्या हैं। तो जिन वाक्यों में एक प्रधान उपवाक्य हो तथा दूसरा आश्रित उपवाक्य हो तथा दोनों वाक्य आपस में जब तक, जहाँ वहाँ, अगर, तो इत्यादि से जुड़े हों तो उन वाक्यों को मिश्र वाक्य की श्रेणी में रखा जाता है। जैसे कि जो ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी, तो देखिए इसमें दो उपवाक्य हैं और एक वाक्य दूसरे वाक्य का आश्रित वाक्य है, तो इस प्रकार से आपका यहाँ पर मिश्र वाक्य हो जाता है। जैसे राम नहीं आता तो गीता चली जाती, तो यहाँ पर एक कंडीशन भी क्रिएट हो रही है कि अगर राम नहीं आता तो क्या होता है, गीता चली जाती, यानी कि ये जो राम नहीं आता पर आश्रित है दूसरा वाक्य तो गीता चली जाती। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, जो ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी। तो इसके आप चिन्ह भी, कारक चिन्ह भी इसके समझ सकते हैं कि अगर इस तरह के जैसे जब तब, जहाँ वहाँ, अगर तो इत्यादि अगर शब्दों से कोई वाक्य जुड़े आपको मिल जाते हैं तो वो आपके मिश्र वाक्य की श्रेणी में आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है आपका कि रिक्त स्थान है तो दिए गए विकल्प में उचित विकल्प चुनिए। रामू की केवल इसीलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी अधिक बुद्धिमान है। ठीक है, तो रामू की आप देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर सी आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, रामू की उपेक्षा। ठीक है, रामू की उपेक्षा केवल इसीलिए हुई क्योंकि राजीव उसकी अपेक्षा अधिक बुद्धिमान था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है निम्नलिखित में सही अलंकार का चयन कीजिए। पानी बिच मीन प्यासी, मोह सुनसुनी आवे हासी। तो देखो यहाँ पर आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, विशेषोक्ति, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। इन पंक्तियों में विशेषोक्ति अलंकार है। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसका डिस्क्रिप्शन आपको बता दूं कि जहाँ पर कारण के रहते हुए भी कार्य का न होना पाया जाता है वहाँ पर विशेषोक्ति अलंकार होता है। जैसे कि यहाँ मछली के पानी में रहते हुए भी मछली की प्यासे होने की बात कही जा रही है, अतः यहाँ विशेषोक्ति अलंकार होगा। वही है ना, पानी बीच मीन प्यासी, मोह सुन सुन आवे हंसी। तो यहाँ पर आपको क्या है, कारण के होत रहते हुए भी कार्य न हो पाना जहाँ पर पाया जाता है वहाँ पर आपका विशेषोक्ति अलंकार होता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो यहाँ पर आपको क्या बताना है, निम्नलिखित विकल्पों में से किस विकल्प में सभी शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें कौन सा ऐसा विकल्प है जिसमें जितने भी शब्द दिए गए हैं वो सारे के सारे व्यक्तिवाचक संज्ञाएं हैं। तो आपका आंसर नंबर आपका यहाँ पर एक हो जाएगा, राम, रामचरितमानस और गंगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर ये ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। वह संज्ञा जो किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान का बोध कराती है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि वाराणसी, रामायण, रामचरितमानस, गंगा, मोहन आदि, ये सारे एक व्यक्ति का बोध कराते हैं, एक पर्टिकुलर चीज़ का बोध कराते हैं। तो इस प्रकार से ऑप्शन आपका ए यहाँ पर सही हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है निम्न में क्या गंगा का पर्यायवाची नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा है जो गंगा का पर्यायवाची नहीं है। तो आपका आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा कालिंदी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो जो गंगा के पर्यायवाची शब्द होते हैं उनमें आ जाता है आपका नदीश्वरी, त्रिपथगा, देवपगा, जानवी, देवनदी, मंदाकिनी, भागीरथी, अमर तरंगिनी, सुरसरी, सुरसरिता, विष्णुपदी, ये सारे सब क्या होते हैं, गंगा के पर्यायवाची होते हैं। जो कालिंदी होता है ये यमुना का पर्यायवाची होता है। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है सही वर्तनी शब्द का चयन कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें से सही वर्तनी शब्द कौन सा होगा। तो दोस्तों यहाँ पर सही वर्तनी शब्द का चयन करना है, तो आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो श्रृंगार है इसमें ये, ये जितने भी दिए गए हैं उनमें सब में जो श्रृंगार है ये इस वर्तनी के हिसाब से शुद्ध शब्द है। ठीक है, और अन्य की अगर हम शुद्ध शब्द की यहाँ पर बात करें तो जो अवन, अवन्नति लिखा है अवनति होगा इसका, और जो ये मुश्किल लिखा है इसमें आधा शा बनेगा तो मुश्किल हो जाएगा। मातृ भूमि लिखा तो ये वाला त्रा न बनकर मातृ ये वाला त्रा बनेगा, नीचे जो रा लगता है। तो इस प्रकार से ये आपके आंसर हो जाते हैं। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है समूह शब्द चिन्हित कीजिए। अब इसमें जो है समूहार्थक शब्द आपको बताना है, इसमें से कौन सा होगा, समूहार्थक शब्द आपको यहाँ पर चिन्हित करना है। ठीक है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो आंसर आपका हो जाएगा भीड़। तो, तो दिख ही रहा है कि भीड़ जो है बहुत सारे लोगों, पुरुषों के समूह से मिलकर बनी होती है भीड़। तो इसी तरह से ये आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है आंशिक शब्द में प्रत्यय क्या है। तो देखिए आंशिक शब्द में आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा प्रत्यय है, तो आसान है और ये एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। तो आंशिक शब्द में इक प्रत्यय लगा हुआ है। ठीक है, आंशिक शब्द में क्या लगा हुआ है, इक प्रत्यय लगा हुआ है। ठीक है, जो शब्द, जो शब्द अंश शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थों में परिवर्तन लाते हैं वे प्रत्यय कहलाते हैं। शब्द आंशिक में इक प्रत्यय है, इक प्रत्यय से बने अन्य शब्द होते हैं वैज्ञानिक, वैदिक, लौकिक, दैनिक या ये, ये सारे और भी सारे कुछ शब्द इससे बन जाते हैं एक प्रत्यय से। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो आपको यहाँ पर बताना है कि नीचे दिए गए शब्द के त्रुटिपूर्ण खंड को चिन्हित करना है यहाँ पर। तो देखिए पुलिस द्वारा चोरी का माल बरामद हो गया, इसमें आपको बताना है कि इसमें से त्रुटि किसमें है। तो यहाँ पर चोरी का माल पुलिस के द्वारा बरामद हो गया है, आपका, आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, पुलिस द्वारा चोरी नहीं, चोरी का माल पुलिस द्वारा बरामद हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है वधूर्म का संधि विच्छेद है। तो दोस्तों इसमें आपको बताना है कि वधूर्म का संधि विच्छेद क्या होगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो वधूर्म का संधि विच्छेद होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वधु प्लस ऊर्मी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो ये देखिए किस संधि का उदाहरण है, दीर्घ संधि का उदाहरण है। दीर्घ संधि के अनुसार ह्रस्व या दीर्घ अ छोटा अ छोटी छोटा उ के बाद क्रमशः समान ह्रस्व या दीर्घ ई ई उ स्वर आए तो दोनों मिलकर दीर्घ हो जाते हैं, जैसे कि छोट बड़ा बड़ी ई या उ हो जाते हैं। जैसे कि धर्म अर्थ धर्मार्थ, वधु प्लस ऊर्मि वधूर्मि। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ ऑप्शन नंबर क्या है, क्वेश्चन नंबर, तो वह है भिन्नार्थक शब्द का चयन कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है इसमें से कौन सा शब्द भिन्न है। तो दोस्तों यहाँ पर आंसर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अनिल। तो देखिए दोस्तों जो पावक, कृशानु तथा अनल है, कौन से? पावक, कृशानु, कृशानु और अनल, ये सारे के सारे क्या होते हैं? अग्नि के पर्यायवाची शब्द होते हैं, जबकि अनिल जो है ये हवा का पर्यायवाची है। तो इस प्रकार से यह एक भिन्न शब्द हो जाएगा इसमें, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वह है हर्ष का विलोम बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको हर्ष शब्द का विलोम बताना है। तो देखिए हर्ष का मतलब खुशी, उल्लास, ये आनंद, ये सारे हर्ष के समानार्थी शब्द हो जाते हैं। तो ये जो विषाद है यानी कि दुख हो जाता है एक प्रकार से ये, तो ये आपका विलोम शब्द इसका हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है गंदला मैला मलिन किस शब्द के पर्यायवाची हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन है कि गंदला मैला मलिन ये किस शब्द के पर्यायवाची हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा पंकिल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। देखिए गंदला मैला मलिन पंकिल सभी जो हैं <clears throat> गंदा के पर्यायवाची शब्द हैं। और जो धवल का अर्थ का अर्थ होता है उजला, प्रलय का अर्थ होता है विनाश, और पामर का अर्थ होता है दुष्ट खल। ठीक है, तो नेक्स्ट हमारा दोस्तों जो क्वेश्चन है तो वो आपका यहाँ पर क्वेश्चन है कि हिंदी भाषा की कितनी विख्यात बोलियाँ हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आठ। तो जो हिंदी भाषा है इसकी आठ विख्यात बोलियाँ हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है तो वह है हिंदी भाषा का प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ कौन सा है। तो दोस्तों जो हिंदी भाषा का प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ है वो है Prithviraj Raso. Option number C आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। हिंदी भाषा का जो प्रथम प्रामाणिक ग्रंथ है वह है पृथ्वीराज रासो। कवि चंद्रवरदाई द्वारा रचित एक महाकाव्य में पृथ्वीराज चौहान ने पृथ्वीराज चौहान के जीवन चरित्र का वर्णन किया गया है। पृथ्वीराज रासो जो है हिंदी के वीर रस का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है आज के इस प्रैक्टिस सेट का, तो वह है निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है। तो दोस्तों इसमें आपको बताना है हिंदी साहित्य का इनमें से कौन सा काल विभाजन नहीं है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी संयुक्त काल। ऑप्शन नंबर डी संयुक्त काल। देखिए जो हिंदी साहित्य का संयुक्त काल में विभाजन नहीं किया गया है। हिंदी साहित्य का आदिकाल 650 ईस्वी से 1350 ईस्वी, पूर्व मध्यकाल भक्तिकाल जिसे बोलते हैं 1350 से 1650 ईस्वी, उत्तर मध्यकाल 1650 से 1850 ईस्वी और आधुनिक काल 1850 से अब तक। ठीक है, ये सारे इसके विभाजन हैं। तो दोस्तों ये था आज का प्रैक्टिस सेट। इसी तरह से ये सीरीज आपकी कंटिन्यू जारी रहेगी, बीच बीच में आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए जाते रहेंगे। और दोस्तों साथ में आपको यहाँ पर बता दूं कि ये जो भी क्वेश्चंस मैं इस प्रैक्टिस सेट में कलेक्ट कर रहा हूँ ये सारे के सारे UPSSSC की प्रीवियस वेरियस जो एग्जाम्स हुए हैं उन्हीं में आए हुए क्वेश्चंस हैं। मैं यहाँ पर अपनी तरफ से कोई क्वेश्चन नहीं, वो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन ही मैं यहाँ पर कलेक्ट करके आपको प्रैक्टिस सेट के रूप में दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि और भी इस तरह की वीडियो हम आपको प्रोवाइड कर सकें। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।